दोस्तों, Yadnya Investment Academy में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में और एक मेट्रिक के बारे में बात करेंगे जो आपको कंपनीज को एनालाइज करने में मदद करता है। इस मेट्रिक का नाम है EBIT. EBIT यानी earnings before interest and taxes. इससे पहले हम ebitda के बारे में बात कर चुके हैं। ebitda यानी earnings before interest, taxes, depreciation and amortisation. अलग-अलग मेट्राइसेस आपको उसी कंपनी के बारे में अलग-अलग इंफॉर्मेशन दिखाते हैं। कुछ मेट्राइसेस कुछ प्रकार की कंपनीज में रेलेवेंट होते हैं, कुछ दूसरे मेट्राइसेस कुछ दूसरी प्रकार की कंपनीज में ज़्यादा रेलेवेंट लगते हैं, जैसे कि बुक वैल्यू बैंक्स को इवैल्यूएट करने में ज़्यादा हेल्पफुल है, ebitda कैपिटल इंटेंसिव बिजनेसेस को एनालाइज करने में ज़्यादा मददगार साबित होता है। तो आइए देखते हैं EBIT क्या है और ये आपको कंपनी के बारे में कौन सी इंफॉर्मेशन देता है। EBIT को आप कैलकुलेट कर सकते हैं नेट प्रॉफिट्स में इंटरेस्ट और टैक्सेस को ऐड करके। इसे बॉटम अप फॉर्मूला कहते हैं। और एक तरीका EBIT को कैलकुलेट करने का ये है कि रेवेन्यू में से operating expenses को निकाल दें, इसे टॉप डाउन फॉर्मूला कहते हैं। सेकेंड फॉर्मूले के केस में यदि आप चाहें तो रेवेन्यू में नॉन operating profits को कंसिडर करें या फिर ना करें। नॉन operating profits कंपनी को कभी-कभार ही मिलते हैं। नॉन operating profits यानी जो प्राइमरी सोर्सेज से आई हुई इनकम नहीं बल्कि दूसरे सोर्सेज से मिली हुई इनकम। अब ये दूसरे सोर्सेज हो सकते हैं जैसे कंपनी के एसेट्स बेच देना या फिर कंपनी के Invesment से मिली हुई इनकम इत्यादि। तो यदि आप इस EBIT के फॉर्मूले का इस्तेमाल करते हैं दो कंपनीज को कंपेयर करने के लिए, तो याद रखिए रेवेन्यू में एक तो दोनों कंपनीज के मामले में नॉन operating profits को कंसिडर करें या फिर दोनों कंपनीज के मामले में नॉन operating profits को कंसिडर ना करें और फिर ही EBIT को कंपेयर करें। EBIT यानी Earnings Before Interest और Taxes को Profit Before Interest और Taxes भी कहा जाता है। आइए EBIT किस तरीके से कैलकुलेट होता है इसे समझने के लिए एक उदाहरण देखते हैं। जो आप अपने सामने देख रहे हैं ये टीवीएस मोटर्स का डेटा है फाइनेंशियल ईयर 2016-17 के लिए। इस साल में कंपनी का टोटल इनकम था 12,308.68 करोड़, टोटल एक्सपेंडिचर था 11,278.24 करोड़, इंटरेस्ट कंपनी ने पे किया 43.95 करोड़, टैक्सेस पे किए 140.6 करोड़ के, डेप्रिसिएशन और एमोर्टाइजेशन में कंपनी ने क्लेम किए 287.81 करोड़ के एक्सपेंसेस और कंपनी के नेट प्रॉफिट्स थे 558.08 करोड़। EBIT का टॉप डाउन फॉर्मूला है रेवेन्यू माइनस operating expenses. यहाँ पर हमने कंपनी के टोटल रेवेन्यू यानी टोटल इनकम को लिया है।
अब यहाँ पर टोटल एक्सपेंडिचर में डेप्रिसिएशन और एमोर्टाइजेशन इंक्लूडेड नहीं है, इसीलिए operating expenses बनेंगे total expenditure plus depreciation and amortisation. तो यहाँ पर EBIT कैलकुलेट होता है 742.63 करोड़। यदि हम बॉटम अप फॉर्मूला इस्तेमाल करते हैं तो वहाँ पर हमें EBIT मिलेगा नेट प्रॉफिट्स में इंटरेस्ट और टैक्सेस को ऐड करने पर, और ऐसा करने पर भी EBIT की वैल्यू बनती है 742.63 करोड़। EBIT आपको बताता है कि कंपनी का अर्निंग्स पोटेंशियल कितना है, मगर इंटरेस्ट और टैक्सेस काटने से पहले। अब जो इंटरेस्ट कंपनी पे करती है वो डिपेंड करता है कि कंपनी का फाइनेंसिंग स्ट्रक्चर कैसा है, यानी कितने अमाउंट का लोन लिया है कंपनी ने, क्या इंटरेस्ट रेट पर लिया है इत्यादि। तो EBIT आपको तब हेल्पफुल होगा जब कंपनी का फाइनेंसिंग स्ट्रक्चर ज़्यादा इंपॉर्टेंट ना हो मगर अर्निंग्स पोटेंशियल ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो। EBIT को ebitda से कंपेयर करने पर आपको ये पता पड़ेगा कि कंपनी के कितने सारे प्रॉफिट्स डेप्रिसिएशन और एमोर्टाइजेशन एक्सपेंसेस में जा रहे हैं। अब जिन कंपनीज के ऐसे बड़े-बड़े एसेट्स हैं जो डेप्रिशिएट होते हैं, उन कंपनीज के केसेस में EBIT और ebitda के बीच काफ़ी बड़ा फ़र्क होगा। EBIT को कई सारे रेशियोज़ में भी इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों, आज EBIT पर इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा हो। यदि आपके कोई सवाल है तो नीचे कमेंट सेक्शन में हमें पूछ सकते हैं, और यदि आपको हमारा चैनल अच्छा लगता हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है। हमारे वीडियोस को ज़रूर शेयर करें। जाने से पहले आपको बता दें कि आप अपना फ्री फाइनेंशियल प्लान हमारे नए पोर्टल जो कि है इन्वेस्ट Yadnya डॉट इन पर बना सकते हैं। ये बिल्कुल फ्री है, इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। और आप हमारी पहली बुक जो कि है 108 questions and answers on mutual funds and SIP को Amazon, Flipkart इत्यादि पर खरीद सकते हैं। इस बुक को खरीदने का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक हैप्पी इन्वेस्टिंग।